सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर आठ, जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है विज्ञान विषय से। और इसमें आज हम जिस टॉपिक को समझ रहे हैं, जिस पे हम चर्चा कर रहे हैं, उसका नाम है कौन किसे खाता है, यानी उसको हम आगे जारी रखेंगे। आपको तो याद है ना कि पिछली वर्कशीट में भी हमने इसी टॉपिक को लिया था, जिसमें हमने समझा था कि किस तरह से एक जानवर दूसरे जानवर का भोजन बन जाता है। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। अब हम जानते हैं कि एक ही खाद्य श्रृंखला में एक जानवर दूसरे जानवर का भोजन बन जाता है। जब एक सिंगल एक खाद्य श्रृंखला होती है, उसमें क्या होता है, एक जानवर दूसरे जानवर का भोजन बन जाता है। लेकिन यदि एक जानवर एक ही समय में कई अन्य जानवरों का भोजन बन जाएगा तो यहाँ खाद्य श्रृंखला का एक समूह बनता है। हम इसे क्या कहेंगे? यानी सोचिए कि जब पहले तो ऐसा था, पिछली वर्कशीट में हमने पढ़ा कि एक जानवर दूसरे जानवर का भोजन बना हुआ है, लेकिन जब एक जानवर एक ही समय में कई अन्य जानवरों का भी भोजन बन जाएगा तो ये तो खाद्य श्रृंखलाओं का समूह बन जाएगा। तो इसे क्या कहते हैं, चलिए जानते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये अनाज, अनाज को चिड़िया खा रही है, ठीक है, और अनाज को ये जो टिड्डा है ये भी खा रहा है। फिर टिड्डा जो है घास को खा रहा है, तो जो खरगोश है वो भी घास को खा रहा है। फिर इसी तरह से टिड्डे को उल्लू खा रहा है और चूहे को भी उल्लू खा रहा है। फिर इसी तरह से चिड़िया को ये लोमड़ी खा रही है, तो देखिए चिड़िया को जो है लोमड़ी भी खा रही है और खरगोश को भी लोमड़ी खा रही है, खरगोश गाजर खा रहा है। तो इस तरह से यहाँ पर कई सारी खाद्य श्रृंखलाएं बन गई हैं, जिसको हम खाद्य जाल कहते हैं, और अभी आगे हम इसको समझेंगे भी। तो अतः दिए गए चित्र में देखिए कि कितनी खाद्य श्रृंखलाएं बन रही हैं, तो बहुत सारी बन रही है। जैसे घास और गाजर को खरगोश खा रहा है तो खरगोश को लोमड़ी खा रही है। फिर घास और अनाज को टिड्डा खा रहा है तो चिड़िया उसको खा रही है टिड्डे को, और चिड़िया को लोमड़ी खा रही है। घास और अनाज को टिड्डा खा रहा है और टिड्डे को उल्लू खा रहा है, ठीक है। फिर अनाज को चूहा खा रहा है और चूहे को उल्लू खा रहा है। अनाज को चिड़िया खा रही है और चिड़िया को लोमड़ी खा रही है। तो इस तरीके से कई सारी खाद्य श्रृंखलाएं बन रही हैं। तो ऊपर दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए और निम्नलिखित खाली स्थान भरिए। गाजर को खाया किसने? खरगोश ने। आप यहां पे लिखेंगे खरगोश। फिर घास को किसने खाया? टिड्डे ने, ठीक है।
और खरगोश ने भी तो खाया, खरगोश भी लिख सकते हैं, दोनों लिख सकते हैं, यानी दोनों को, दोनों ने खाया, किसको? घास को। फिर अनाज को किसने खाया? टिड्डे ने, यहाँ पर आप फिर से लिख सकते हैं टिड्डे। और चिड़िया ने भी, तो आप यहाँ पर चिड़िया भी लिखेंगे, यानी दोनों लिख दो, ठीक। फिर इसके बाद खरगोश को किसने खाया? लोमड़ी ने। फिर इसके बाद टिड्डे को किसने खाया? टिड्डे को उल्लू ने खाया, ठीक। और चूहे को किसने खाया? चूहे को भी उल्लू ने खाया। तो इस तरीके से हमें ये करना है। यहाँ पर हमने पाया कि पांच खाद्य श्रृंखलाओं का एक समूह एक जाल के रूप में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, यानी पांच खाद्य श्रृंखलाएं बन गई और दोनों वो पांचों की पांचों ही आपस में एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और खाद्य श्रृंखलाओं का यह समूह खाद्य जाल कहलाता है। क्या कहलाता है? खाद्य जाल के रूप में जाना जाता है। तो अब आप ये देख लीजिए, ये समझ लीजिए कि जब एक से ज़्यादा खाद्य श्रृंखलाएं बन रही हो, यानी एक जानवर एक ही समय में कई जानवरों का भोजन बन रहा है, तो उसको हम खाद्य जाल कहते हैं। फिर पता लगाइए कि कौन किसे खा सकता है और एक खाद्य जाल किस प्रकार बन रहा है। अब आप देखिएगा और आप सोचिए कि कौन किस किस को खा सकता है। जैसे खरगोश जो है वो गाजर को खाएगा, फिर लोमड़ी जो है वो खरगोश को खा सकती है, ठीक है। इसी तरह से मेंढक को सांप खाता है, सांप जो है मेंढक को खाता है, और सांप को कौन खाता है? चील खाती है, और चील जो है नेवले को भी खा जाती है। फिर हिरन को चीता खा जाता है, यहां से आप ले आइए इसको, ठीक है। तो इस तरीके से कई सारी खाद्य श्रृंखलाएं बन रही हैं और खाद्य जाल बन रहा है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ आ रहा है तो इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए और जल्दी से जल्दी से 50 के यानी 50,000 तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, बाहर जाते समय, घर से बाहर जाते समय कोरोना से सुरक्षित रहने के लिए मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए इसका टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। और उसके बाद अरे भाई स्कूल भी तो जाना है। तो इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।